नमस्कार दोस्तों, अभी हम खड़े हैं अमहिया के पोलिंग बूथ में। पोलिंग बूथ क्रमांक एक सौ नौ, दस और ग्यारह है, जहां उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल मतदान करने पहुंचे थे और मतदान करने के दौरान उन्होंने कहा कि एक बार फिर देश में मोदी की सरकार बनेगी, चार सौ पार का जो हमने आंकड़ा दिया है वह भी पूरा होगा। इधर उन्होंने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि इंडिया अलायंस हो या फिर कांग्रेस हो, जो भी है, जो भी आरोप लगा रहे हैं वह निराधार है। वह अपनी निरंकुशता को छिपाने के लिए अब चुनाव में हिंदू मुस्लिम का फैक्टर खेलने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है और आने वाले समय में एक बार फिर मोदी सरकार होगी और देश में प्रगति होगी, देश में युवाओं को रोजगार मिलेगा और इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेंगे जिससे लोगों की प्रगति होगी। उन्होंने यह भी कहा कि देश की यदि प्रगति चाहनी है और मतदाता जागरूक हैं और वह जानते हैं कि देश की प्रगति कहाँ है और किस तरह से हो सकती है। हालांकि उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल का यह दावा है कि जो हमने आंकड़े दिए हैं तीन सौ चार सौ पार का, चार सौ पार का वह पूरा होगा और पूरे देश में मोदी की लहर है और एक बार फिर मोदी की सरकार बनेगी। राजेंद्र शुक्ल अपने परिवार के साथ यहाँ मतदान केंद्र मतदान करने के लिए पहुंचे थे। आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ बीजेपी के प्रत्याशी janardan mishra चुनाव मैदान में है, उनके सामने कांग्रेस से नीलम मिश्रा चुनाव मैदान में है। और जो अभी तक के रुझान है, ये कहा जा रहा था कि दोनों के बीच टक्कर हो सकती है, लेकिन जिस तरह से दावे हैं उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल के, तो वह एक तरफा बताए जा रहे हैं। और उनका यह कहना है कि रीवा सहित पूरे देश में केवल एक ही एक ही सरकार होगी, वह होगी कमल की, और चेहरा होगा मोदी का, और मोदी के चेहरे पर पूरे देश और पूरे मतदाता चुनाव करेंगे और एक बार फिर मोदी की सरकार देश में अपना परचम लहराएगी। मंत्री जी, बीजेपी से पूरा इंडिया अलायंस एक साथ होकर लड़ रहा है, तो क्या उम्मीदें हैं इस बार बीजेपी की?
चार सौ पार, इस बार चार सौ पार से ज़्यादा एन डी ए की सीटें आएंगी, तीन सौ सत्तर से ज़्यादा भाजपा की सीटें आएंगी और फिर एक बार मोदी सरकार बनेगी।
सर, लेकिन फर्स्ट फेज की वोटिंग के बाद जिस तरीके से अपोजिशन ये कह रहा है कि आ, कहीं ना कहीं जो दावे किए जा रहे हैं बीजेपी की तरफ से वो सही साबित नहीं होंगे, और वो कह रहे हैं कि एक बड़ा चंक ऑफ वोटर्स उनके साथ में गया है।
अभी पाँच महीने पहले ही चुनाव हुआ था विधानसभा का, यही वो कांग्रेस के लोग थे जो कहते थे मध्य प्रदेश में हम सरकार बनाने जा रहे हैं, और बाद में फिर जब परिणाम निकला तो आपने देखा कि पहले जो इतनी सीटें थी दो हज़ार अठारह में उससे भी घट गई।
कांग्रेस के घोषणा
तो जमीन से जब कोई पार्टी कोई नेता कट जाते हैं तो उनको धरातल की वास्तविकता समझ में नहीं आती है, इसलिए वो ऐसी बातें कर रहे हैं। आप चार जून का इंतजार करिए।
कांग्रेस के घोषणा पत्र के बाद एक बार फिर हिंदू मुस्लिम चालू हो चुका है चुनाव में, तो क्या ये होना चाहिए?
कांग्रेस के सैम पैत्रोदा ने जो बातें कही हैं वो देश की जनता के हित की नहीं है।
और मनमोहन सिंह जी ने एक बार इस प्रकार की बातें कही थी जो देश को कमज़ोर करने वाली बातें थी, और फिर से अमेरिका का उदाहरण दे के कि विरासत की जो संपत्ति है उसमें पचपन परसेंट सरकार ले लेगी यदि वो कोई व्यक्ति अपने जीवन भर की कमाई का संपत्ति अपने पुत्र को देना चाहता है तो सिर्फ पैंतालीस परसेंट ही दे पाएगा, पचपन परसेंट सरकार की हो जाएगी, फिर उसको बांटा जाएगा। तो इस प्रकार की जो बातें कही गई, और मनमोहन सिंह जी ने कह दिया था कि देश की संपत्ति में अल्पसंख्यकों का पहला अधिकार है, तो ये दोनों चीज़ों को यदि आप लिंक करें तो खतरनाक बात है। मोदी जी ने तो हमेशा कहा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और देखिए उन्होंने जो काम किए हैं, इतनी योजनाएं बनाई हैं, मुसलमान भाइयों के लिए भी बनाई हैं, हिंदुओं के लिए भी बनाई है, प्रधानमंत्री आवास हो, आयुष्मान कार्ड योजना हो, प्रधानमंत्री अन्नपूर्णा योजना हो, ये सभी में सभी को बराबरी के साथ आ, आ, मदद की जा रही है। लेकिन ऐसे चुनाव के समय में कांग्रेस के द्वारा इस प्रकार की बातें करना गैर जिम्मेदाराना है और इसकी चारों ओर निंदा हो रही है।
तो Tez khabar चौबीस में आप पल पल की अपडेट के लिए बने रहिए। मैं Tez khabar चौबीस से आरिफ खान।